Hello Guys, कैसे हो आप लोग, I hope कि आप लोग ठीक होंगे दोस्तों मैं आज आप लोगों के पताने जा रहा हूँ कि आप Emboddy Machine में All Hat कैसे कर सकती हूग दोस्तों यह उन लोगों के लिए हैं जो इस काम में Emboddy के काम में नई है मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो जिनको चानकारी है दोस्तो वो वीडियो को skip कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तो ये रहा monitor का face simple सी जैसे भी आपको machine चलता रहे कभी भी आप all head किस तरीके से कर सकते हैं ठीक है दोस्तो सबसे पहले आपको यह finger वाले बटन प्रेश करना है प्रेश करने के बाद साथ नम्मर पर आना है आपको sit machine पारस पर उसके बाद आपको इंटर दवाना है इंटर दवाने के बाद ऐसा option खुलेगा इसको आपको कुछ नहीं करना दुवारा इंटर दवाना है इसको बाद यह वाला option खुल जाएगा ठीक है ओप्शन खुनने के बाद यहां पर पांच नम्मर पर देखिए sit all heads पंच यह n है अभी मतलब अभी आपका all head नहीं है इसको आपको पांच नम्मर पर पहले लाना है इंटर को दवाना है और इसको यह एरो से वाई करना है ठीक है यह मतलब all head yes हो गया इसके बाद सिंपल से इंटर को दवाना है और सिंपल सी इससे बैक आजाना है वापस ठीक है और कुछ छेखानी नहीं करनी जैसे आपका डिजाइन चल रहा हो उस टेंब दोस्तों इस तरीके से आप अपनी मसीन में all heads कर सकते हैं ठीक है दोस्तों यह हम आगीर हमारे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा धन्यवाद